हिंगनघाट विधानसभा क्षेत्र में शासकीय मेडिकल कॉलेज की मांग को लेकर जिम्मेदार नागरिक सामाजिक संगठन, शहर के प्रोफेशनल शिक्षक संघ व कई संगठनाओं ने पहल की है और मांग की है कि आने वाले विधानसभा क्षेत्र के सभी राजनीतिक दलों के नेताओं ने भी इसकी मांग के लिए अपना समर्थन देकर अपनी भागीदारी दर्ज करनी चाहिए। हिंगनघाट विधानसभा क्षेत्र शैक्षणिक रूप से पिछड़ा है और शैक्षणिक सुविधाओं की कमी लगातार देखी जा रही है। शहर से गुजरने वाले राष्ट्रीय राजमार्ग चौवालीस से दुर्घटनाओं में इलाज के अभाव में कई मौतें हो चुकी है। शहर की बढ़ती आबादी को देखते हुए कई नागरिकों को इलाज के लिए शहर से बाहर वर्धा, सेवाग्राम, nagpur जैसे स्थानों पर जाना पड़ता है। उस समय वर्धा जिले के लिए राज्य सरकार द्वारा घोषित सरकारी मेडिकल कॉलेज को हिंगनघाट विधानसभा क्षेत्र में बनाने की मांग अब नहीं रही है, लेकिन एक बड़े जन आंदोलन के रूप में इस आंदोलन को किया जा रहा है। इसके लिए शासकीय मेडिकल कॉलेज संघर्ष समिति ने मांग की है कि सरकार का ध्यान आकर्षित करने के लिए जन आंदोलन की भूमिका ली गई है। शासकीय मेडिकल कॉलेज की मांग को लेकर आने वाले 25 अप्रैल को शहर को सख्त बंद का आह्वान किया गया है। तब सरकारी मेडिकल कॉलेज की शहर की मांग को देखते हुए इस आंदोलन ने जन आंदोलन का रूप धारण कर लिया है। हिंगनघाट से रवि येनोरकर की रिपोर्ट।